Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कपकपाती ठंड से राहत 31 जनवरी के बाद। Jharkhand में कपकपाती के बीच आज सुबह से ही धूप खिली हुई है। बता दें, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार गुरुवार को मौसम शुष्क रहेगा। वहीं हल्के से मध्य दर्ज का कोहरा व धुंध देखने को मिल सकता है। बता दें, राज्य के उत्तरी व मध्य भागों में अगले चार दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है, जबकि दक्षिणी भागों में अगले 24 घंटे के दौरान न्यूनतम तापमान में धीरे धीरे दो से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट की संभावना है। इसके बाद न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव के आसार नहीं है। वहीं इकतीस जनवरी तक मौसम शुष्क रहेगा, आसमान साफ रहने की संभावना है। फरवरी में पंचग्रही योग में लोगों को होगा फायदा। साल 2022 के फरवरी महीने में ग्रहों के राशि में परिवर्तन होने की संभावना जताया गया है। बता दें, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहों के राशि परिवर्तन का काफ़ी महत्व होता है। शास्त्रों की माने तो ग्रहों के दशा, महादशा और युति का भी एक विशेष महत्व होता है। बता दें, सभी ग्रहों के स्थान बदलते रहने से सभी राशि के जातकों के जीवन पर इसका प्रभाव पड़ता है। इतना ही नहीं, कई बार एक से ज़्यादा ग्रह किसी एक राशि में आकर युति भी बनते हैं। ग्रहों की युति तब कहलाता है जब कुछ समय के लिए कई ग्रह एक ही राशि में गोचर करते हैं। बता दें, फरवरी में शनि ग्रह की राशि मकर में पंचग्रही योग का संयोग है और इससे ग्रहों की युति बनने वाली है। मकर राशि ग्रहों वाले युति के लिए विशेष लाभ होने की संभावना है। आसान भाषा में कहे तो साल के फरवरी के महीने में ज्योतिष शास्त्रों के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण योग का निर्माण होने वाला है। जेएसएससी सुनवाई पर Jharkhand हाई कोर्ट ने जताई नाराजगी। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में जेएसएससी की नई नियुक्ति नियमावली को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। बता दें, सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से अदालत को बताया गया कि सरकार को कई मौके पर जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया गया, लेकिन सरकार ने अभी तक अपना जवाब दाखिल नहीं किया है। इस पर अदालत ने मौखिक रूप से कहा कि इस नियमावली को देखकर प्रतीत होता है कि सरकार सामान्य वर्ग के छात्रों को Jharkhand से बाहर जाकर पढ़ाई करने नहीं देना चाहती, इन्हें यहीं पर रोक कर रखना चाहती है, जबकि आरक्षित वर्ग के लोगों के लिए छूट है। बता दें, अदालत ने कहा कि सरकार अन्य नियुक्तियां भी निकाल रही है, ऐसे में अगर इस मामले में देरी की जाए तो अन्य नियुक्ति भी इससे प्रभावित होगी।
गुमला में सिलेंडर फटने से छत क्षतिग्रस्त। गुमला के बसिया थाना क्षेत्र के भागी डेरा गांव में देवाशीष नायक के घर में बुधवार की रात रसोई गैस सिलेंडर फटने से मकान क्षतिग्रस्त हो गया। बता दें, तेज आवाज के साथ हुए विस्फोट की आवाज से गांव में अफरा तफरी मच गई। फिर एक एक कर ग्रामीण बाहर निकले तो देखा कि देवशीष के मकान में आग लगा है। बता दें, किसी तरह रात में ही आग पर काबू पाया गया। घर के अंदर जाने पर पता चला कि गैस सिलेंडर फटने के कारण घर में रखे सामान व छत पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए हैं। बता दें, सिलेंडर ऊपरी हिस्से से फट गया। कमरे के अंदर बंद किए गए मुर्गी व बकरी झुलस गए हैं। चतरा में राज्यव्यापी बंदी का व्यापक असर। भाकपा माओवादी के राज्यव्यापी बंदी का चतरा में व्यापक असर है। बता दें, यातायात व्यवस्था पूरी तरह से प्रभावित है। मालवाहक एवं यात्री वाहनों का परिचालन नहीं हो रहा। सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। बता दें, चतरा जिला मुख्यालय से Ranchi, हजारीबाग, गया, कोडरमा, चौपारण एवं अन्य दूसरी जगहों के लिए चलने वाली यात्री बसों के पहियों पर ब्रेक लगा हुआ है। बस एवं टैक्सी स्टैंडों में यात्री परेशान हैं। गिरिडीह में नक्सलियों ने उड़ाया रेलवे ट्रैक। Jharkhand में गिरिडीह के पास नक्सलियों ने बुधवार देर रात ब्लास्ट कर रेलवे ट्रैक उड़ा दिया है। बता दें, घटना की जानकारी मिलते ही एहतियाती तौर पर हावड़ा गया दिल्ली रेल मार्ग पर ट्रेनों का आवागमन रोक दिया गया। साथ ही कुछ ट्रेनों के रूट भी बदले गए। हालांकि रेलवे ट्रैक को कोई खास नुकसान नहीं पहुंचा है। बता दें कि नक्सलियों ने बिहार Jharkhand में बंद बुलाया है। इसी बीच बुधवार रात उन्होंने रेलवे ट्रैक पर ब्लास्ट की घटना को अंजाम दिया। Jharkhand में डबल मर्डर से सनसनी। Jharkhand के गिरिडीह जिले में एक साथ दो लोगों की हत्या से सनसनी मच गई है। दरअसल गिरिडीह जिला अंतर्गत घोड़मथा ओपी क्षेत्र के महेश मरवा पंचायत के झलक डीहा नवादा गांव में एक महिला तथा चौदह वर्षीय बच्ची की टांगी से सर पर वार कर निर्मम हत्या कर हरदिया नदी में फेंक दिए जाने का मामला सामने आया है। बताया जाता है कि दिन के करीब ग्यारह बजे झलकडिया निवासी यूनुस अंसारी की पत्नी जगीरा खातून तथा अबिंद अंसारी की चौदह वर्षीय पुत्री नाजिया परवीन घर से कपड़ा धोने को कहकर गांव के नज़दीक हरदिया नदी चली गई थी। वहीं जब कुछ घंटे बाद पुत्र इजहार अंसारी मां की मदद के लिए धुला हुआ कपड़ा लाने नदी किनारे गया तो देखा कि नदी में उसकी मां और चचेरी बहन का लहूलुहान शव पड़ा हुआ है। Ranchi के मोरहाबादी में दिन दहाड़े गोलीबारी। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोरहाबादी मैदान के पास अपराधियों ने दिन दहाड़े गोलीबारी की है। बता दें, अपराधियों ने दो युवकों को निशाना बनाकर गोली मारी। दिन दहाड़े गोलीबारी की घटना से अफरा तफरी की स्थिति उत्पन्न हो गई। वहीं इस गोलीबारी में घायल दोनों युवक को इलाज के लिए रिम्स भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि गैंगवार के मामले में गोलीबारी हुई है। जानकारी के अनुसार लालपुर थाना अंतर्गत मोराबादी मैदान के पास स्कूटी सवार चार अपराधियों ने दो युवकों को निशाना बनाकर गोली मारी। गोलीबारी की इस घटना के बाद इलाके में अफरा तफरी की स्थिति उत्पन्न हो गई है।
पलामू पुलिस ने हथियार के साथ नक्सली संगठन टीएसपीसी के तीन सदस्य को किया गिरफ्तार। Jharkhand के पलामू जिले से पुलिस ने तीन नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, ये तीनों नक्सली संगठन टीएसपीसी के सदस्य बताए जा रहे हैं। इनकी गिरफ्तारी पलामू जिले के रामगढ़ थाना क्षेत्र से हुई है। तीनों नक्सलियों के पास से भारी मात्रा में हथियार बरामद किए गए। बता दें, पुलिस इन नक्सलियों से पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि ये नक्सली हमले में शामिल रहे हैं और पांकी प्रखंड के रहने वाले हैं। Jharkhand पुलिस लगातार नक्सलियों के खिलाफ अभियान चला रही है। इसमें पुलिस को कामयाबी भी मिल रही है। रामगढ़ जिले के पीवीयूएनएल पतरातू में विस्थापितों के रोजगार में आरक्षण की मांग को लेकर गुरुवार के प्रातः जेएमएम कार्यकर्ताओं ने पीवीयूएनएल गेट को लगभग डेढ़ घंटे तक जाम किए रखा। बता दें, गेट जाम होने के कारण प्लांट जाने वाले मजदूरों की भारी भीड़ पतरातू Ranchi मुख्य सड़क पर जाम हो गई। इस गेट जाम का नेतृत्व कर रहे जेएमएम नेता शौकत अंसारी व योगेंद्र यादव ने बताया कि पीवीयूएनएल प्लांट निर्माण पर रखी भेल कंपनी के अलावा इसके अंदर जितने भी सब एजेंसियां काम कर रही है, वह बाहर से मजदूरों को लाकर काम करा रही है। चाईबासा में माओवादियों को मध्य प्रदेश से सप्लाई किया गया था विस्फोटक। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने पश्चिम सिंहभूम के लौंजी में सुरक्षा बलों पर डायरेक्शनल से नक्सलियों के हमले के मामले में मंगलवार को पहला पूरक आरोप पत्र दाखिल किया। बता दें, Ranchi स्थित एनआईए की विशेष अदालत में आईईडी सप्लायर और साजिशकर्ता के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया गया है। उनमें सुखराम, रामाताई, सोरतो महली और जैक पारधी शामिल हैं। Jharkhand में कोरोना के एक हज़ार नौ केस मिले हैं, जो Ranchi से दो सौ नवासी, पूर्वी सिंहभूम एक सौ सात, बोकारो बीस, हजारीबाग चौदह, धनबाद चौदह, रामगढ़ तीन, पश्चिमी सिंहभूम पच्चीस, कोडरमा पंद्रह, पलामू से जीरो, देवघर ग्यारह, गुमला एक, सिमडेगा अठहत्तर, गिरिडीह से एक, खूंटी एक, लातेहार पच्चीस, सरायकेला खरसावां एक, चतरा इकतीस, गढ़वा दो, लोहरदगा चौदह, dumka पचपन, गोड्डा एक सौ अस्सी, जामताड़ा जीरो, साहिबगंज तिरपन और पाकुड़ से उनसठ मरीज मिले हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। Thank you.